हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों, मुझे सिर्फ आपके पाँच से दस मिनट ही चाहिए जिससे कि आपके बाल लंबे हो जाएं, घने हो जाएं और काले हो जाएंगे और साथ ही साथ वो जड़ से मजबूत भी होंगे। बस मेरे बताए हुए तरीके से ही आपको ये लगाना है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पसंद आएगी तो शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, अगर आप चाहते हो आपके बाल हेल्दी रहें, काले रहें और मजबूत रहें तो उसके लिए थोड़ी मेहनत तो करनी ही पड़ेगी। तो सिर्फ आपके पाँच से दस मिनट ही चाहिए। आपको ये वीकली तीन से चार बार लगाना है और फिर देखिएगा कि कितनी जल्दी सिर्फ वन मंथ के अंदर ही अंदर ही आपके बाल कितने ज़्यादा चेंज हो जाएंगे, सिल्की स्मूथ हो जाएंगे, साथ ही साथ लंबे होंगे, घने होंगे और जड़ से मजबूत होने के साथ ही साथ काले भी होंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पसंद आएगी तो शेयर ज़रूर ज़रूर कीजिएगा। आपका एक एक लाइक, एक एक शेयर हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इस खास रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले आपने लेना है राइस, चावल थ्री टीस्पून लेना है आपने, जो डेली यूज़ होते हैं वही लेना है। और एक बाउल में इसको सोक करके रख दीजिए, दो घंटे तक के लिए रख दीजिएगा। और थोड़ा इसका चावल का जितना भी इन्फ्यूज़न है इस पानी में जब आ जाए, दोस्तों जो राइस वाटर होता है ना वो आपके बालों को डैमेज होने से रोकता है, शाइन इंक्रीज करता है, बहुत ही शाइनी सिल्की होते हैं हमारे बाल और स्ट्रॉन्ग बनाते हैं, ग्रोथ करते हैं और बालों को काला भी बना के रखते हैं। अगर आप खाली राइस वाटर भी लगाते हो ना तो वो भी बहुत ही अच्छी तरह से वर्क करता है और लंबे बनाता है। तो देखिए चावल का पानी रेडी है। इसको आपने तोड़ देना है, चावल को जितना आप मसल सकते हो, तोड़ सकते हो, ताकि इसका इन्फ्यूज़न सब इस पानी में आ जाए, उतना आप कीजिएगा। तो ये देखिए पानी रेडी है। अब हम इसको स्टेन कर लेंगे, इसको छान लेंगे, दूसरे बाउल में आप निकाल लीजिएगा। तो बस अब आपने इसमें डालना है कैस्टर ऑयल टू टीस्पून। दोस्तों कैस्टर ऑयल आपके बालों में जो भी डैंड्रफ की प्रॉब्लम है उसको रिमूव करता है, बाल को हेल्दी रखता है और बहुत ही अच्छी तरह से वर्क करता है, स्ट्रॉन्ग करता है, रीग्रोथ करता है बालों की और मजबूत बनाता है और साथ ही साथ घने वेवी लुक देता है बहुत ही अच्छी तरह से। तो बस इसके बाद आपने इसमें डालना है विटामिन ई का एक कैप्सूल। एक कैप्सूल काफ़ी है क्योंकि हमने इसमें कैस्टर ऑयल डाला है। दोस्तों विटामिन ई कैप्सूल हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा है। ये उनको स्ट्रॉन्ग करने के साथ ही साथ, जड़ से मजबूत बनाने के साथ ही साथ उसकी ग्रोथ में हेल्प करता है। और बस इसके बाद अब आपने इसमें डालना है एलोवेरा जेल वन टीस्पून। ये एलोवेरा जेल आपकी बालों की जो भी रफनेस है ना उसको दूर करता है और ये आपके बालों में सॉफ्टनेस लॉक करके रखता है, सिल्की स्मूथ बनाता है और ये hair growth के लिए भी काफ़ी अच्छी तरह से वर्क करता है। आपके बाल अगर कर्ली है ना, तो अगर आप इसको लगाते रहोगे तो इसके साथ ही साथ आपके बाल स्ट्रेट भी होंगे बहुत ही अच्छी तरह से और कोई भी आपको कंडीशनर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद आपके बाल अगर ऑयली है या नहीं है तब भी आप इसको लगा सकते हो। तो बस इन सभी चीज़ों को डालने के बाद आपने अच्छी तरह से मिक्स कर देना है और ट्रांसफ़र कर लेना है एक स्प्रे बॉटल में। और लगाने से पहले आप इसको अच्छी तरह से शेक कीजिएगा ताकि जो भी इसमें प्रॉपर्टीज़ नीचे बैठ जाती हैं एलोवेरा जेल वगैरह वो मिक्स हो जाए अच्छी तरह से। और फिर स्प्रे करिएगा, लगाइएगा। अगर आपके पास बाई चांस स्प्रे बॉटल नहीं है तो आप किसी कॉटन की हेल्प से अपनी हेयर रूट्स पर लगाइए, अच्छी तरह से मसाज कीजिए। या आपके बालों को बहुत ही अच्छी तरह से एक बार में ही आपके बाल सिल्की स्मूथ हो जाएंगे। और जो बच गया है पानी आप उसमें शैम्पू डाल के दोबारा यूज़ कर सकते हैं या फिर आप इसको फ्रीज़ में स्टोर कर लीजिए। सेवन डेज़ तक ये स्टोर रहता है फ्रिज में। लगाने से आधे एक घंटे पहले आप निकाल लीजिए, थोड़ा नॉर्मल हो जाए इसका वाटर, फिर लगा लीजिए और ये बहुत ही अच्छी तरह से वर्क करता है। आपने ये वीडियो सिर्फ देखनी ही नहीं है, आपने ये यूज़ भी करना है और यूज़ करके बताइएगा मुझे कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। तो I hope आप सबको पसंद आई होगी। भर भर के शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, अपना प्यार इस वीडियो में दिखाइए। मिलती है आपसे न्यू और अच्छी अच्छी वीडियो के साथ। Take care, thanks so much guys for watching this video. Bye bye.